हाय एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर सलीम और आज मैं आपको बताने वाला हूं एक बहुत ही बढ़िया और बहुत ही effective home remedy के बारे में, जो कि न सिर्फ आपको fatty liver के केस में फ़ायदा करेगी बल्कि इसके साथ साथ आपको अलग अलग तरह की और भी liver की प्रॉब्लम से निजात दिलाएगी और आपके liver को हेल्दी बना के उसको ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाए रखेगी। तो अगर आप कोई ऐसे पर्सन हैं जो कि अल्कोहलिक हैं और उसकी वजह से आपको fatty liver है या आपका liver कमज़ोर हो गया है या फिर और किसी कारण से आपका fatty liver की प्रॉब्लम आपको हो रही है या फिर आपका liver में कोई कमज़ोरी या कोई और बीमारी आ रही है, तो इन सभी केसेस में आप इस home remedy को इस्तेमाल कर सकते हैं। एंड I am sure कि आपको बहुत ही बढ़िया और बहुत ही फास्ट रिजल्ट्स इसकी मदद से मिल सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इस home remedy के बारे में पूरी डिटेल से। दोस्तों, liver हमारी बॉडी का सबसे इंपॉर्टेंट ऑर्गन है। अगर हमारे liver के अंदर कोई भी प्रॉब्लम पैदा होती है तो उसका इफेक्ट सिर्फ हमारे liver तक ही सीमित नहीं रहता है, बल्कि बॉडी के और भी सिस्टम्स उसकी वजह से प्रभावित हो जाते हैं। इसलिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि हम अपने liver की जो भी प्रॉब्लम है उसको इनिशियल स्टेजेस में ही पहचान लें और उसका इलाज सही समय पे शुरू कर दें। अगर हम बात करते हैं liver प्रॉब्लम्स की, तो सबसे कॉमन liver problem होती है fatty liver. ये वो कंडीशन होती है जिसमें liver के अराउंड फैट डिपॉजिट्स होने लगते हैं और फैट डिपॉजिट्स होने की वजह से liver की जो सेल्स हैं उनमें इन्फ्लामेशन होता है और वो डेड होनी शुरू हो जाती है। इसकी वजह से क्या होता है, वहाँ पे स्कार फॉर्मेशन होता है, एक टिश्यू बनना शुरू हो जाता है, फाइब्रस टिश्यू, और हमारा जो liver है वो पिचक के कॉन्स्ट्रिक्ट होके एक scar tissue में कन्वर्ट हो जाता है। इस कंडीशन को बोलते हैं cirrhosis of the liver. Fatty liver की जहाँ तक बात आती है तो fatty liver रिवर्सिबल होता है, यानी fatty liver की कंडीशन में हम उसको ठीक कर सकते हैं। लेकिन अगर fatty liver बढ़ते बढ़ते cirrhosis तक पहुंच जाता है तो cirrhosis इरिवर्सिबल कंडीशन होती है, यानी cirrhosis की कंडीशन में आने के बाद आपका liver ठीक नहीं हो सकता है, वो कंप्लीट फेल हो जाता है। इसलिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अगर आपकी प्रॉब्लम आ रही है fatty liver की अल्ट्रासाउंड के अंदर, या आपके डॉक्टर ने आपको बोला है कि आपको fatty liver की कंडीशन है, तो उसको आप कभी भी हल्के में नहीं लें और सही समय पे उसको पहचान के उसका सही इलाज शुरू कर दें। जहाँ तक बात आती है इलाज की, तो बहुत सारे मेडिकल ट्रीटमेंट्स भी होते हैं fatty liver के, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो होती है वो होती है आपकी डाइटरी रेगुलेशन। यानी आप डाइट में क्या खाते पीते हैं, कितनी ज़्यादा चिकनाई या बुरी चीज़ें लेते हैं, कितने ज़्यादा अल्कोहल आप पीते हैं, वो डायरेक्टली गवर्न करता है इनफैक्ट आपके liver की हेल्थ को और fatty liver को। तो जब ट्रीटमेंट की हम बात करते हैं तो कुछ एक ऐसी home remedies भी हैं जो कि fatty liver को रिवर्स करने में आपकी बहुत ही ज़्यादा हेल्प कर सकती हैं। ये नेचुरल होती हैं और उनका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी ही बहुत effective home remedy के बारे में बताने वाला हूं जो कि न सिर्फ आपके liver सेल्स को इम्प्रूव करेगी, उनकी हेल्थ को, न सिर्फ आपके fatty liver को ठीक करेगी, बल्कि आपके liver को अलग अलग तरह के टॉक्सिन से और अल्कोहल वगैरह का जो साइड इफेक्ट होता है उससे भी सेफ रखेगी। तो चलिए आइए जान लेते हैं इस होम रेमेडी के बारे में। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही हो तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिए और हाँ, बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आने वाले समय में भी आपको हमारी सभी वीडियोस देखने को मिलती रहे। तो चलिए अब जान लेते हैं इस होम रेमेडी के बारे में कि इसमें आपको कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स यूज़ करने हैं, इसको बनाने का क्या तरीका है और किस तरह से इसको आपको इस्तेमाल करना है। दोस्तों, ये होम रेमेडी बेस्ड है पांच नेचुरल इंग्रेडिएंट्स के ऊपर। पहली चीज़ जो इसमें इस्तेमाल की जाएगी वो है Apple Cider Vinegar, दूसरी चीज़ है Lemon, तीसरी चीज़ है Turmeric, चौथी चीज़ है Amla Juice और पांचवी चीज़ है Cinnamon. ये पांच वो नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं जो कि इस होम रेमेडी को बनाने के लिए हमें चाहिए होंगे। जहाँ तक बात आती है Apple Cider Vinegar की, तो ये एक बहुत ही बढ़िया डिटॉक्सीफाइंग एजेंट होता है जो कि हमारी बॉडी के अंदर से टॉक्सिन्स को एलिमिनेट करने का काम करता है। इसके साथ साथ बॉडी के अंदर जो एक्सेस फैट डिपोजिशन होता है उसको कम करने में भी Apple Cider Vinegar का बहुत अच्छा इफेक्ट होता है और ये हमारे liver हेल्थ को भी इम्प्रूव करता है, liver एंजाइम्स को भी बूस्ट करता है। अगर मैं बात करूँ Lemon की, तो इसके अंदर विटामिन सी बहुत ज़्यादा होता है। विटामिन सी एक नेचुरल एंटीऑक्सीडेंट होता है जो कि हमारी liver सेल्स को फ्री रेडिकल डैमेज से प्रोटेक्ट करता है। यानी जो रेडिकल्स हमारी बॉडी के अंदर घूमते रहते हैं और हमारी सेल्स को, स्पेशली liver की सेल्स को डैमेज करते हैं, उसको प्रोटेक्ट करने का काम ये विटामिन सी करता है। अगर हम बात करें दोस्तों हल्दी की, तो इसका मेन इंग्रेडिएंट होता है करक्यूमिन, और करक्यूमिन भी एक बहुत बढ़िया एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लामेटरी एजेंट होता है जो कि हमारे liver की अंदर जो सूजन होती है उसको भी कम करता है, liver के एंजाइम्स को बूस्ट करके liver की हेल्थ इंप्रूव करता है, डाइजेशन में हमारी हेल्प करता है और इसके साथ साथ जो liver के अंदर फैट डिपॉजिट्स होते हैं उनको भी मोबिलाइज करके उसको हेल्दी बनाने में हेल्पफुल होता है। अगर हम इसके चौथे इंग्रेडिएंट की बात करें जो कि है Amla Juice, तो आंवले के अंदर भी विटामिन सी बहुत ज़्यादा होता है, जैसे कि Lemon के अंदर होता है, तो इसका विटामिन सी भी वही काम करता है एंटीऑक्सीडेंट का और फ्री रेडिकल डैमेज से liver सेल्स को प्रोटेक्ट करता है। आंवला हमारे डाइजेशन को भी इम्प्रूव करता है और liver के अंदर जो डाइजेस्टिव एंजाइम्स का प्रोडक्शन है उसको भी एनहांस कर देता है। Last but not the least, दालचीनी की अगर हम बात करें तो दालचीनी भी बहुत ही बढ़िया चीज़ है आपके liver हेल्थ के लिए। अगर आपके liver के अंदर सूजन आ जाती है और इन्फ्लामेशन हो जाता है, स्पेशली अगर ये सूजन और इन्फ्लामेशन अल्कोहल के ज़्यादा इस्तेमाल की वजह से आ रही है, तो ऐसे केसेस में दालचीनी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया इफेक्ट देती है आपके liver को हेल्दी बनाने के लिए। तो ये तो बात हो गई कि कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स इस होम रेमेडी को बनाने के लिए हमें चाहिए और किस तरह से ये फ़ायदा करते हैं। अब देख लेते हैं कि इसको बनाने का जो तरीका है वो क्या है।
इस home remedy को बनाने के लिए आपको चाहिए एक चम्मच हल्दी का पाउडर, एक स्टिक आपको चाहिए Cinnamon की, एक टीस्पून आपको चाहिए Lemon जूस का, एक टीस्पून आपको चाहिए Apple Cider Vinegar का और एक टेबल स्पून आपको चाहिए Amla Juice का। सबसे पहले आपको दोस्तों क्या करना है, आपको एक कप में पानी लेना है और उस पानी को आपको बॉईल कर लेना है। जब ये पानी आपका बॉईल होने लगे तो उसके अंदर आपको मिलाना है एक चम्मच हल्दी और एक स्टिक करीब एक इंच की जो आपने ली थी दालचीनी की, वो ये दो चीज़ें डाल के आप अच्छे से बॉईल कर लीजिए और उसके बाद इसको छान के उतार के रख लीजिए। ये पानी जो आपका जो चाय की शक्ल में आपको मिला है, इसके अंदर जब थोड़ा हल्का ठंडा हो जाइए तो इसके अंदर आपको मिलाना है एक चम्मच नींबू का रस जो कि आपने लिया था, और इसके साथ साथ आपको मिलाना है एक टेबलस्पून Amla Juice और एक टीस्पून Apple Cider Vinegar. इन सभी चीज़ों को आप एक जगह मिला लीजिए और इसके बाद टेस्ट के लिए आप इसके अंदर एक चम्मच हनी मिला सकते हैं। अगर आप डायबिटिक हैं तो आप हनी नहीं मिलाइए, आप स्टीविया पाउडर मिला सकते हैं या शुगर फ्री मिला सकते हैं। अगर नहीं मिलाना चाहते हैं, ऐसे भी पी सकते हैं, तो वो भी वेल एंड गुड है। इस ड्रिंक को जो कि आपकी बनी है दोस्तों, आपको लेना है दिन में कम से कम एक बार और ज़्यादा से ज़्यादा दो बार। खाना खाने से करीब आधा से एक घंटा पहले इसको लेना बेस्ट रहता है, यानी दोपहर का खाना खाने से आधा एक घंटा पहले आप इसको ले सकते हैं और रात का खाना खाने से आधा या एक घंटा पहले आप इसको ले सकते हैं। अगर दोपहर के नंबर में आप इसको नहीं ले सकते हैं, आप ऑफिस जाते हैं या किसी ड्यूटी पे रहते हैं, तो उस केस में आप सुबह भी खाली पेट इसको ले सकते हैं और एक बार रात को भी ले सकते हैं। ये ड्रिंक जो आज मैंने आपको बताई है दोस्तों, ये आपके liver हेल्थ के लिए एक बहुत ही बढ़िया रामबाण का काम करती हैं और liver की सेल्स को हेल्दी बना के अलग-अलग तरह के जो डैमेजेस होते हैं उससे प्रोटेक्ट रखती है। तो अगर आप अपने liver की हेल्थ का ख्याल रखना चाहते हैं, fatty liver को दूर रखना चाहते हैं, अपने liver सेल्स को बूस्ट करना चाहते हैं, अपने मेटाबॉलिज्म को एनहांस करना चाहते हैं, तो इस रेमेडी को एक बार इस्तेमाल ज़रूर करिएगा। I am sure within seven to twenty days आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स इसकी मदद से मिलने शुरू हो जाएंगे। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इसमें बताया गया जो नुस्खा था ये आपको ज़रूर हेल्प प्रोवाइड करेगा और आपके liver को ज़्यादा लंबे समय तक हेल्दी बनाए रखने में आपकी मदद करेगा। अगर आपके कुछ थॉट्स हैं या कुछ कमेंट्स हैं या आप कुछ और जानना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं। आपके अगर कुछ एक्सपीरियंसेस हैं या आपके पास भी कोई ऐसे नुस्खे हैं जो कि आपने कभी ट्राई किए हैं अपनी liver हेल्थ को इम्प्रूव करने के लिए, वो भी आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर हमारे चैनल पर नए हैं और पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर यहाँ तक वीडियो देख ली है और आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक किए बिना मत जाइएगा और आने वाले समय में भी हमारे साथ इसी तरह इस सफ़र में बने रहिएगा। तो चलिए इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूँ, इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा आपसे इसी चैनल पर एक नई बढ़िया सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.